सो हे गाइस, मैं हूं आयुष एंड आज मेरे साथ में ऑटो एक्सपो के अंदर बहुत सारी ऑटो इंडस्ट्री की काफ़ी बड़ी बड़ी हस्तियां बैठी हैं एंड आज एक टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं जो कि शायद ही किसी ने करा हो। इलेक्ट्रिक व्हीकल को परचेस करने का आपको हर कोई सजेस्ट करता है, बट मैं यहाँ पर इन सभी लोगों से पूछूंगा जो ऑटो इंडस्ट्री के हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को अभी 2020 के अंदर क्यों परचेस ना किया जाए। तो इन सभी के ओपिनियंस आप लोगों को मिलने वाले हैं आगे इस Video में। Video का एंडिंग तक ज़रूर से देखिएगा। तो भाई आपकी क्या ख्याल है, अभी क्यों इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को परचेस नहीं करना चाहिए?
So hi guys, I am Tirth from Autotech India and मेरे हिसाब से if you are looking to buy an EV and मैं अगर कहूँ कि आप वेट कीजिए, सो मेरा रीज़न होगा the lack of charging infrastructure. So अभी इन इंडिया चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलपिंग स्टेज पे है एंड अराउंड मेरे हिसाब से पूरे इंडिया में से 30-35% जगह पे ही EV के लिए सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल होगा। तो as far as that is concern, इतनी रेंज वाली कोई EVs आई नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा जो बजट EVs है जैसे कि नेक्सॉन है या फिर अपना EQV है, तो वो सब in the range of 250 kilometres देती है। And other than that Kona है, ZSEV है, वो सब 300 के ऊपर। तो 300 किलोमीटर्स की रेंज में अगर आप देखें तो sufficient number of charging stations या चार्जिंग पॉइंट्स नहीं है और उसकी वजह से आपको मोबिलिटी में प्रॉब्लम हो सकती है। तो if you are looking to buy an EV and why should you hold, तो मेरा आंसर रहेगा कि there is not sufficient and proper development of charging infrastructure. So now I will pass to Vivek.
Thank you very much, Pandya ji. Hi guys, my name is Vimal Kumar from CarNtorq. जो सर ने बताया, जो इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कमी है अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो चार्जिंग सिस्टम के उसके लिए, वो बिल्कुल है ही है। ये देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है इसके अंदर। बट जो मेरा ओपिनियन है वो ये है कि अभी जो इंडियन ऑटोमोटिव का ईवी सेक्टर है ना, बिल्कुल शैशव काल के अंदर है, अभी बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह है अभी। तो अगर देखा जाए, जैसे सर ने बताया 300 किलोमीटर 500 किलोमीटर की रेंज के अंदर कोई गाड़ी लेना चाहते हैं तो it's okay, ठीक है। बट जिनका लॉन्ग रन है, बिल्कुल 2-2 हज़ार किलोमीटर, 3-3 हज़ार किलोमीटर एक गाड़ी चार्ज होने में, हर जगह तो फास्ट चार्ज अवेलेबल होते नहीं है। जैसे सर ने बताया कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। और उसके अलावा जो हमारी अभी पावर सप्लाई, जो हमारी पावर सप्लाई यूनिट जो है, जैसे कि हमारे घर के पास, जैसे कि हमारे कोई दिल्ली जैसे शहर के लिए कोई बड़ी बात तो है नहीं, बट जो हमारा रिमोट एरिया है वहाँ पर भी चार्जिंग स्टेशन और जैसे इनकी जो हाई एम्पेयर जो इनको एक वोल्टेज चाहिए होती है चार्जिंग के लिए, उसके लिए भी काफ़ी अभी ट्रांसफॉर्मेशन करना पड़ेगा। बड़े बड़े जैसे ट्रांसफार्मर होते हैं बड़े बड़े, जैसे कि इसमें पावर प्लांट उसके आसपास लगाने पड़ेंगे, because EV बहुत खाती है, एक तरह से बिजली खाती है। तो और दूसरी बात ऐसी कि कुछ इतने अच्छे ऑप्शन लॉन्ग टर्म के लिए अभी है नहीं मेरे हिसाब से। बाकी आप देखिए, हर्षित जी से भी एक बार राय ले लीजिए, इनका क्या कहना है इस टॉपिक के ऊपर।
हेलो दोस्तों, फ्रॉम power racer. जैसे सब लोग बात कर रहे हैं आपको एक ईवी व्हीकल अभी क्यों नहीं लेना चाहिए, यानी कि ईवी आपको अभी परचेज नहीं करनी चाहिए। तो इसका सिंपल सा एक क्वेश्चन मैं आपसे कहूँ, जैसे आपके पास अभी आईसी व्हीकल है, पेट्रोल और डीजल कार, उनमें बहुत ज़्यादा R&D already हो चुकी है, बहुत हाई स्टेट में चले गए हो। लेकिन जो ईवी व्हीकल अभी है वो एक तरीके से मैं कहूँ अभी बहुत ज़्यादा लैग कर रहा है। अगर आप R&D के मामले में बात करते हैं, जो बैटरी अभी आपको लग रही होगी लिथियम आयन बैटरीज है वो है, लेकिन ये बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है। इसी कारण जो आपको अभी चार्जिंग टाइम मिल रहा है वो एक तरीके से बहुत स्लो है। अगर आप बात करें 1 घंटे का चार्जिंग टाइम एक गाड़ी को, मतलब फास्ट टू फास्ट चार्ज करते हैं तो 1 घंटा आपको लगना ही है। तो ये भी एक ईवी स्टैंडर्ड से एक मान लीजिए एक ऑटोमोबाइल सेक्टर को चलाने के लिए अच्छा नहीं है। तो ब्रांड्स को, मैन्युफैक्चरर्स को ग्रेफीन बैटरीज पे वर्क करना चाहिए, जो कि एक ज़्यादा बेटर अल्टरनेटिव है लिथियम आयन के कंपैरिजन में। तो आप रुक सकते हैं तो 5 साल रुकिए, 3 साल रुकिए, आपको एक ग्रेफीन व्हीकल ज़्यादा सस्ता मिल सकता है लिथियम के कंपैरिजन में, क्योंकि जो लिथियम मेटल है वो ज़्यादा कॉस्टली होता है कंपेरेटिव टू ग्रेफीन, जो कि एक कार्बन सोर्स है। और अगर इसकी और बेटर R&D होती है तो आपको बहुत जल्दी इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी मोटर वाइज तो बहुत अच्छी मैन्युफैक्चरर्स है, BMW बना रही है, आपकी बहुत सारी ब्रांड्स बना रही है मोटर्स, वो तो बेस्ट है। लेकिन जो बैटरी सेक्टर है उसको थोड़ा और ज़्यादा एक तरीके से टचअप अभी चाहिए। तो अब हम चलते हैं दूसरे सर से।
Alright friends, my name is Jay from Incredible Autos और मेरे हिसाब से अभी EVs जो है वो जैसे अभी सब ने बताया ठीक उसी तरह से मेरी भी यहाँ पे कॉमन सी थिंकिंग ही कह सकता हूँ कि EVs जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा इनिशियल स्टेज में है और ऐसी कोई भी चीज़ एक तरह से अगर देखा जाए तो ये एक नया रिवोल्यूशन कह सकते हैं, नया स्विच ओवर कह सकते हैं एक ट्रेडिशनल व्हीकल, कन्वेंशनल व्हीकल से इलेक्ट्रिक व्हीकल में स्विच करने के लिए। और ये जो फेज़ है वो फेज़ अभी जस्ट शुरू हो रहा है। ये हमारे पास ऑप्शंस आने शुरू हो चुके हैं, बहुत सारे ऑप्शंस ऑलरेडी आ चुके हैं और इवन प्लानिंग्स जो है वो ऑलमोस्ट सारी ब्रांड्स के प्लानिंग्स जो है वो अपकमिंग मॉडल्स के लिए बहुत बड़े प्लानिंग्स है। लेकिन फिलहाल जो फेज़ है वो इनिशियल फेज़ है, आगे का मालूम नहीं है हमें किस तरह की क्या मेंटेनेंस होगा, क्या शेड्यूल होगा, किस तरह से इस कार को प्रॉपरली वेयर एंड टेयर किया जा सकता है। कोई भी चीज़ें ऐसी नहीं है जिसके बारे में हम अभी श्योरिटी से कह सके या तो कुछ सोच सके इसके बारे में। आगे जाके, आगे 5 साल अगर आप यूज़ करते हो तो 5 साल के बाद किस तरह से ये आपको कितना वर्थ होगा ये यूज़ करना, इसके पीछे स्पेंडिंग करना। तो ये सारे फैक्टर्स अभी बहुत सारे ऐसे हैं जो कि एक वेट करने की ओर इशारा ज़रूर करता है। तो ये सभी वेट करना थोड़ा सा ज़रूरी लगता है। ट्रेडिशनल व्हीकल्स ऑलरेडी मार्केट में बहुत ज़्यादा टाइम से है, तो अभी हमारे पास यूज़र रिव्यूज़ है, बहुत सारे एक्सपर्ट ओपिनियंस है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो जैसे वो सारी चीज़ें ट्रेडिशनल व्हीकल्स में है, ठीक उसी तरह ईवी में अभी कुछ नहीं है, ये भी कह सकते हैं। तो yes, that was the reason मेरा ओपिनियन यही है कि यही एक रीज़न है कि हमें क्यों ईवीज़ के लिए वेट करना चाहिए। अब मैं ऋषभ को ये माइक देना चाहूँगा, उनका भी ओपिनियन हम जान लेते हैं।
So hi guys, welcome to the car guide. मेरा नाम है ऋषभ एंड आज हम इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे। सो जैसे कि सारों ने कहा उसी तरह का मेरा भी थोड़ा सा वैसा ही ओपिनियन है कि अभी जो वैसे इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी है कार्स के लिए वो बहुत ही एडवांस है, काफ़ी R&D हो चुकी है, बट अगेन बैटरीज के ऊपर अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट बाकी है। उसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं then definitely what the main thing जो मिसिंग अभी यहाँ पर होती है कि हर जगह इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी नहीं है, वो एक पॉइंट है। लेकिन अभी भी एक ईवी इस टाइम पर परचेज करना इकोनॉमिक नहीं है। एक्चुअली हमें लगता है कि रनिंग कॉस्ट उसकी कम होती है, 1/5 है, फिर भी क्योंकि अब ईवीज़ में आप बहुत कम उस गाड़ी को चलाते हैं तभी आप ईवी परचेज करते हैं। अब अगर आप बहुत कम गाड़ी चलाते हैं तो आपकी जो वो मनी सेविंग वाली चीज़ आ जाती है कि पेट्रोल या डीजल में पैसा बचता है, वो आप ज़्यादा बचा नहीं पाएंगे। तो अल्टीमेटली या तो रेंज बहुत ज़्यादा हो आपको ईवी लेने के तब बेनिफिट होंगे, या आपको जो इलेक्ट्रिक की जो चार्जिंग का टाइम कम या कॉस्ट कम करती है। फास्ट चार्जर आप यूज़ तो करेंगे लेकिन फास्ट चार्जर की कॉस्ट पता कितनी ज़्यादा होती है, वो अल्टीमेटली डीजल की कॉस्ट ही बढ़ जाती है। तो there is no points, चलाना तो उसको स्लो चार्जर भी पड़ेगा। तो अगर रेंज कम चाहिए, सॉरी रेंज कम आप करना चाहते हैं तो you should definitely wait for graphene batteries या एक बेटर टेक्नोलॉजी या बेटर चार्जिंग टाइम जो आपको कम टाइम में कम पैसों में ज़्यादा चार्ज करके दे एंड रेंज भी मैक्सिमम प्रोवाइड करे। स्टिल बात वही आ जाती है कि ये अभी एक छोटे स्टेज पर है, धीरे धीरे इसको टाइम लगेगा बट ज़्यादा नहीं। We are hoping best कि हार्डली 3 to 4 years maximum बहुत अच्छी ईवीज आ जाएंगी, तभी सही टाइम होगा एक गाड़ी को परचेज करने का। तब तक इंफ्रास्ट्रक्चर भी हर एक सिटी में मिल जाएगा आपको। नाउ चलते हैं अमित सर की तरफ, Ask Car Guru जी, तो इनसे पूछते हैं कि इनका क्या ओपिनियन है।
ईवीज के बारे में बातें तो सब लोग कर रहे हैं और मुझे जो लगता है वो कुछ अलग है। मेरी सोच ही बिल्कुल अलग है, अभी जिसके बारे में किसी ने बात नहीं की। मेरा मानना है ईवीज की चार्जिंग इतना बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि हम अपने मोबाइल को कभी पैसे दे के बाहर नहीं चार्ज कराते, घर पर ही चार्ज करते हैं। तो हम अपनी व्हीकल को घर पे क्यों नहीं चार्ज कर सकते? ऐसी उसमें क्या नुकसान हो जाएगा हमारे घर की लाइट को जो हम घर के भीतर नहीं चार्ज करें, हम बाहर ही उसके चार्जिंग सोर्स ढूंढ रहे हैं। जबकि सारी दुनिया में जहाँ जहाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल चल रहे हैं, जैसे नॉर्वे है, चाइना है, वहाँ कहीं भी बाहर चार्जिंग स्टेशन पे भीड़ नहीं होती है। सब लोग अपने घर से चार्ज करके निकलते हैं और 2-3 दिन बाद वापस अपने घर पर ही चार्ज करते हैं। बिल्कुल हम अपने मोबाइल को भी घर पर ही चार्ज करके निकलते हैं और जिसको ज़रूरत होती है वो घर पर चार्ज करता है, क्योंकि घर पर सब्सिडाइज बिजली अवेलेबल होती है। अभी जो इशू है कि क्यों ना खरीदा जाए, उसकी वजह है इस बैटरीज का कुछ ज़्यादा महंगा होना।
बस यही एक माइनस पॉइंट है जिसकी वजह से मैं अभी कहूँगा थोड़ा इंतजार कर लीजिए, कुछ सस्ती होने दीजिए, फिर आप इसको परचेज कीजिएगा, तब ज़्यादा बेहतर डिसीजन आप ले पाएंगे या तब ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी अचीव कर पाएंगे, क्योंकि पैसे जितने बचेंगे वो तभी बचेंगे ना जब बैटरी पर भी इनिशियल कॉस्ट कम होगी। बाकी घर पर चार्जिंग करना ज़्यादा वायबल है बाहर सड़क पर चार्ज करने के मुकाबले। हम घर से बाहर निकलते हैं, हाईवे टूर भी करते हैं, लेकिन साल में 8, 10 या 12 करते हैं। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो रोज 350 किलोमीटर चलता हो। हम लोग 30 किलोमीटर चलते हैं और 1000 किलोमीटर वाली कार के लिए सपने देख रहे हैं, जो मेरी नज़र में बिल्कुल गलत है। इंडिया में अभी भी average running 13 kilometre per vehicle per day है। ऐसे हालात में डिमांड क्यों 1000 किलोमीटर की की जा रही है जब आपको चलना ही 30 किलोमीटर है? तो अपनी 30 किलोमीटर के हिसाब से अगर आप रनिंग ढूंढेंगे तो आपको हर कार कैपेबल है और वो कतई कमज़ोर नहीं है। आप मैं श्योरिटी देता हूँ, आप अगर कोई भी कार 250 किलोमीटर की रेंज वाली भी खरीदेंगे तो अगले दिन तक उसको डिस्चार्ज नहीं कर पाएंगे, चाहे आप कितना भी चला लें। ये वो सच्चाई है, बस कबूल करना मुश्किल है। हम लोग उम्मीद से ज़्यादा मांग रहे हैं, हमें खाना एक रोटी है और हम डिमांड कर रहे हैं 12 रोटी पका लो भाई, बस यही कमी है। हाँ, बैटरी की कीमत है जिसकी वजह से मैं मना कर रहा हूँ कि प्लीज़ अभी रुकिए, अगले 3 सालों में यही बैटरीज बहुत सस्ती होंगी और उस समय खरीदना वायबल होगा। अभी नीति आयोग के चेयरमैन अमिताभ कांत ने कहा है कि हम 32% तक कीमत पहुंच जाएंगे अगले 3 सालों में, जैसे ही इंडिया में इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होगा। हाँ, लिथियम हम इंपोर्ट करते हैं अर्जेंटीना से, तो वो ठीक है, वहाँ से आता है इसलिए महंगा है। आगे इसका भी प्रोडक्शन वहाँ भी नई नई खदानें लग रही हैं और वहाँ भी प्रोडक्शन तेज़ी से बाहर निकल के आ रहा है। होपफुली अगले 3 सालों में इलेक्ट्रिक कारें ज़्यादा कॉमन होंगी और तब इतनी रीजनेबल प्राइस पे होंगी कि आप खरीदने के लिए लालायत हो जाएंगे। फिर आपके पास बहाने नहीं बचेंगे कि बाहर चार्जिंग स्टेशन है या नहीं है, क्योंकि घर पर ही आप चार्ज करोगे। इंडिया में अभी भी लोग हमसे कहते हैं कि भाई साहब बिजली आती नहीं है, लेकिन भाई साहब आपको अपना मोबाइल चार्ज करने के लिए बिजली हमेशा मिल जाती है, घर में इतनी आती है कि मिल जाती है। बस वैसे ही इलेक्ट्रिक व्हीकल का एक बार चार्ज कीजिए, पूरे हफ्ते चलाइए, फिर अगली बार अगले हफ्ते चार्ज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप लोगों की क्या राय है, शेयर कीजिए।
अच्छा ठीक है, शायद माहौल यहाँ पे अभी ऐसा बन चुका है कि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा होगा या डिस्प्ले हो रहा होगा कि हम लोग डी प्रमोट कर रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, बट रियली ऐसा नहीं है। ये शायद टॉपिक ऐसा था, थोड़ा सेंसिटिव भाई ने रखा था आयुष ने कि why not to buy a electric vehicle right now, वो जिसके बारे में शायद किसी ने भी बात नहीं करी, मिथ्स बस्टिंग के बारे में ज़्यादातर बात हुई है। तो मुझे ऐसा लगता है क्यों नहीं बाय करना चाहिए। अगर मैं नेक्सॉन के बेस वेरिएंट की बात करूं और उसके इलेक्ट्रिक व्हीकल की आईसी और इलेक्ट्रिक व्हीकल की वेरिएंट की बात करूं तो दोनों में 7 लाख रुपए का डिफरेंस है, 7 से 8 लाख रुपए का डिफरेंस है। अब इन 7 से 8 या 10 सालों के अंदर अंदर आप 8 लाख रुपए का पेट्रोल या फिर आप फ्यूल एग्जॉस्ट से निकाल सकते हो बाहर, तो भैया फिर तो लेने में सेंस बनती है। एल्स मुझे लगता नहीं कि अभी फिलहाल अभी जो स्टेट है, जो अमित सर ने भी बताया जिस हिसाब से 3 साल बाद में जो है धीरे धीरे करके जो है वो प्राइसेस कम हो जाएंगी इलेक्ट्रिक व्हीकल की, उस हिसाब से अभी मेरे ख्याल में एक बहुत क्विक डिसीजन होगा या शायद इतना रिसर्च किया हुआ डिसीजन नहीं होगा। दूसरा मैं मिथ एक बात कर लेता हूँ, लोग कहते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है वो एमिशंस प्रोड्यूस नहीं करती हैं, उनसे पॉल्यूशन नहीं होता। ये 101% श्योर हूँ मैं कि एमिशन नहीं निकलती है, लेकिन पॉल्यूशन नहीं होता है, इसके ऊपर मैं फैक्ट मुझे नहीं लगता कि ये बिल्कुल भी रीजनेबल रीजन है। रीजन मैं बताता हूँ क्यों। The electricity which it is consuming is already produced from a coal, जो कि एमिशंस निकाल चुका है ऑलरेडी। और तो मुझे ये नहीं लगता कि पॉल्यूशन नहीं होता। पॉल्यूशन ज़रूर होता है, प्लास्टिक जो उसके अंदर यूज़ हो रही है उससे पॉल्यूशन होता है, जो उसके अंदर और भी चीज़ें जैसे कि केमिकल चीज़ें, कूलेंट्स वगैरह, वो ऑलरेडी अपने एंड सोर्स पे पॉल्यूशन क्रिएट कर चुकी हैं, वो एंड कंज्यूमर है, कंज्यूम्ड हो रही हैं। तो मुझे लगता है कि पॉल्यूशन ईवीज करती हैं, एमिशंस नहीं करती, ये ज़्यादा बेटर होगा, ऑप्शन होगा। तीसरा, ये अभी इंडिया में प्रॉपर इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए ना बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट चाहिए, सब जगह इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, और उस इंफ्रास्ट्रक्चर को 100% अप्लाई करने के लिए 7 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट चाहिए, जो मेरे ख्याल में अभी नितिन गडकरी जी या फिर इस गवर्नमेंट के पास तो नहीं है।
एंड प्रायोरिटी भी नहीं है, एंड प्रायोरिटी भी नहीं है अगर इतने हो भी।
अगले 10 साल प्रायोरिटीज हैं ब्रो,
हाँ, लेकिन मतलब इतनी और पेंडिंग चीजें पड़ी हैं।
2030 तक इलेक्ट्रिफिकेशन करने के लिए वो बोल रहे हैं, लेकिन 10 साल में 7 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं हो सकता। 3-4 साल में 33% तक हो जाए या उसके बाद 10 साल तक 50% तक हो जाए, तो वो ज़रूर मैं यहाँ पर बोलता हूँ। But yes, this is for sure कि आप सोच समझ के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लो। मैं जानता हूँ उनका मेंटेनेंस कॉस्ट बिल्कुल भी नहीं है, मैं जानता हूँ उनका wear and tear comparative to एक आईसी इंजन वो बहुत कम है, लेकिन 7-8 लाख रुपए एक्स्ट्रा पे करके वही फीचर्स ले लेना just because you are expecting कि हाँ मैं बहुत ज़्यादा इको फ्रेंडली हो जाऊंगा ऐसा करने से, तो वो फिर शायद आपके पॉकेट को बहुत ज़्यादा हार्म करेगा। तो yes, I am into favour of electric vehicles, but right now I am not really into favours because of the expense it is creating on our wallet. So ये मेरा राय है।
सो गाइज, ये था सभी का ओपिनियन, सभी ने शेयर करा अपना अपना थॉट्स कि वो क्या चाहते हैं, और आप लोगों की जो है पर्सपेक्टिव आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है, ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, तो आप लोगों के ओपिनियन भी मुझे चाहिए ताकि कुछ आगे जो है फ्यूचर्स में क्या प्लान हम लोग कर रहे हैं या किस टाइप का इंडस्ट्री में माहौल क्रिएट होना है, आप लोगों की क्या थॉट्स है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। साथ ही डिस्क्रिप्शन चेक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि सभी भाइयों की यहाँ पर जो लेजेंड्स बैठे हुए हैं हमारे पास में, उन सभी की YouTube के लिंक और बाकी सोशल हैंडल्स जो है आप लोग वहाँ पर देख पाएंगे, और कई सारे अच्छे अच्छे जो हम लोगों ने आगे यहाँ पर डिस्कशन करें उन सभी की वीडियोस के लिंक जो है आप लोगों को मिलेगी, कई सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। So guys, thanks for watching this video, see you tomorrow next video, have a nice day, bye bye, and हाँ फ्रेंड्स, ड्राइव सेफ।